नमस्कार बिहार 24 सच से सामना देख रहे सभी दर्सकों का अभिननदन मैं हूँ कनिया ठाकुर आज एक दुखद हेर्दय असपर्सी घटना के बावत जनकारी दे रहा हूँ फुलपरा स्थाना छेतर की यह घटना है सरक हाथसे में दो चातर की मौत हो गई दोनों चातर पढ़ने के लिए जा रहे थे शुक्रबार को यह घटना हुई खोपा चोक से पच्छिम एनेच संतावन पर बाइक से पढ़ने जा रहे दो यूबकों की सरक दुर घटना में दर्दनाक मौत हो गई परत्यक्ष दर्शियों की माने तो यह मौत बड़ी विवस थी जानकारी के अनुसार दीपक कुमार भंडारी 22 वर्ष के हैं उनके पिता रामनंदन भंडारी ग्राम बिसुनपूर के रहने वाले हैं एवं सागर जहा 23 वर्ष उनके पिता सुमन जहा ग्राम बैका के निवा पर खोपा चोक से आगे गुजर रहे थे तभी अग्यात बाहन ने पीछे से ठोकर मार दी बताया जाता है कि कुहासा के कारण यह ठोकर लगी होगी इस ठोकर में छात डीपक भंडारी की सरक पर गिरकर ही ततकाल मौत हो गई जबकि दूसरा सागर जहा बुरी तरह जखमी ह हो गया सागर जहा को जखमी हालत में अनुमंडल अस्पताल फुलपरास लाया गया जहां चिकित्सकों ने जहांच के बाद उसे भी मिर्त गोसित कर दिया घटना काफी दुखत थी दुरगटना की सुचना मिलते ही ठाना पुलिस घटना अस्तरवा पहुंच कर सब को अपन खिलाफ मामला दर्ज किया गया है दोनों यूबकों की मौत से गौं में मात्मी सन्नाटा चाया हुआ है परिवार के सदस्यों का रो रोकर बुरा हल है दोनों चात्र के परिजन सिर्फ इतना ही कहते हैं कि यह चात्र अपने भविस निर्मान के लिए पढ़ने के लिए जा खत मौत हो गई इससे बड़ा हादसा लोग दुस्मन को भी न दे और इसी हादसे की खवर के साथ मैं यह जानकर इसमाप्त करता हूं आप देखते रहें बिहार 24 सच से सामना चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें धन्यवाद